नमस्कार जी पंजाब हर्याना हिमाचल के मॉनिंग बुल्टिन गुद मॉनिंग जी में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हुरी ना कौर अब गुद मॉनिंग जी में सबसे पहले नज़र दालेंगे उन ख़बरों पर जिन पर दिन भर आज रहेगी हमारी नज़र साथी की 25 खबरें फड़ा फट अंदाज में आपके काम की और अच्छी खबर से भी आपको रूबरू कराएंगे तो चलिए शुरुबात उन खबरों से जिन पर आज दिन भर रहेगी हमारी नसर पहली खबर का रूप करते हैं आपको बता दे कि पंजाब कॉंग्रिस के अधिया बात की जाए तो हर्याना से तालुक रखती है सिक्षक दिवस के मौके पर मुख्यमंत्री मनुहरलाल आज गुरु ग्राम पहुंचेंगे आपको बता दे कि गुरु ग्राम के चकरपुर गाउं में वो आज पहुंचेंगे और यहाँ पर क्लास 9 और 10 के चात्रों से वो मु एहम बैठक होने वाली है शिमला में मुख्यमंत्री वीर भादर सिंग की अध्यक्षता में दुपहर को दो बजे काबिनिट की एहम बैठक होगी स्वास्ते विभाग में भर्तियों को लेकर इसमें एहम फैसला भी लिया जा सकता है तो यह वो एहम खबरें हैं जिन पर दि अग रहा पर जाने की तयारी में हैं जिसके चलते उन्होंने 6 सितंबर से शुरू हो रही अपनी पंजाब परिवर्तन यात्रा के कारेक्रम का एलान कर दिया है आमादनी पार्टी के पंजाब से योचक पद से हटाए गए सर्दार सुचा सिंग छोटेपूर अब जनता की अदालत में जाकर अपने सियासी भविशे का फैसला करने की तयारी में है सर्दार सुचा सिंग छोटेपुर 6 सितंबर को अपने हलके गुर्दासपुर से अपनी पंजाब यात्रा का आगास करने जा रही है और इस यात्रा को नाम दिया गया है पंजाब परिवर्तन यात्रा तैय प्रोग्राम के मुताबिक सर्दार सुचा सिंग छोटेपुर 7 सितंबर को जलंधर, 8 को रुपड, 9 को फतिगड साहिप और 10 सितंबर को पट्याला का दौरा करेंगे कथित स्टिंग और पंजाब कनवीनर के पट से हटाए गए सर्दार सुचा सिंग छोटेपुर की आला कमान के साथ दूरियां बढ़ती जा रही हैं हलाकि उनको मराने की कोशिशे भी अंदर खाते जारी हैं लेकिन सर्दार सुचा सिंग छोटेपुर ने जहां कथित स्टिंग मामले की जांच कर रही कमेटी के सार्थकता पर ही सवाल उठा दिये हैं वहीं अपने अगले सियासी कदम के लिए वो जनता से राय लेने की बात कह रहे हैं पंजाब में जगय जगय पर सर्दार सुचा सिंग छोटेपुर के हक में परदर्शन हुए और पंजाब से बड़ी संख्या में आमादमी पार्टी ये वेलंटियस दिल्ली कमान को खुली चुनाती दे रहे हैं पंजाब में 13 में से 6 हलका इंचार्च छोटेपुर के हक में आवाज बुलंद कर चुके हैं इस बीच पंजाब यात्रा पर निकल रहे सर्दार सुचा सिंग छोटे पर दिल्ली इकाई के लिए सिरदर्दी खड़ी कर रही हैं और पंजाब में सत्ता के सबने देख रही आमादमी पार्टी के लिए आने वाले दिन मुश्किल भरे रहने वाले हैं क्योंकि छोटे पुर का पंजाब में अच्छा खासा आधार है जिस तरीके के साथ वो पद से हटाए गए उसे पार्टी वरकरों के साथ साथ आम लोग भी सर्दार सुच्छा सिंग छोटे पुर की समर्थन में हैं न्यूस्ट्रेस करिपूर जी मीडिया पंजाब में टिकेट बतवारे को लेकर आमादमी पार्टी में बवाल हो चुका है इस बीच टिकेट पाने की चाहत रखने वालों का हवाला दे कर आमादमी पार्टी दिली के विधायक ने पंजाब में पार्टी का चंडा बुलंद करने वाले संजिस सिंग और दुर्गेश पाथक पर गंभीरा रोप लगाए आमादमी पार्टी में बवाल थमने का नाम नहीं ले रहे संदीब कुमार सेक्सीडी विवात को लेकर पार्टी मुश्किल दौर में है पंजाब में सुच्चा सिंग छोटेपुर को लेकर पार्टी दोफाड हो चुकी है इस पीच केजरीवाल सरकार के विधायक ने पंजाब में टिकट बंटबारे को लेकर संद्या सिंग और दुर्गेश पाथक के आचरन पर सवाल या निशान लगाया है उन्होंने केजरीवाल को चिठी लिखकर आरोपों की सच्चाई का पता लगाने की मांग की है कि पंजाब इस जो रिपोर्ट आई है जनानिया दिनाल जो है टिकटा के उपर जो सेक्स्विल ग्राटिफिकेशन की रिपोर्टां कम्प्लेंज ये सब तो शेमफुल डिस्ग्रेसफुल कौन लोग हैं कौन ऐसे काले कारनामे करें हैं पार्टी की तो पंजाब में जो कैसे अगुवाई संजे सिंग दुर्गेश पार्टे करें उन्होंने बताया कि पार्टी को एक्शन लेने की जरूरत है वरना खाम्याजा भुकतने के लिए तयार रहना होगा पंजकुला में जी पंजाब हर्याना हिमाचल से बाचीत में सहरावत ने कहा कि उन्होंने अन्होंने अन्ना हजारे से भी दखल की मांग की है जब अपने ही सवाल पूछने लगें तो साफ है कि दाल में कुस्तो काला है जक्तार भुलर जी मीडिया चंडिगर सिमरंजीत सिंग बैंस ने दावा किया है कि आवाज पंजाब के ऐलान के बाद कई लोगों ने उनके इस मोर्चे से जुड़ने की इच्छा व्यक्ती है और लोगों में आम आदमी पार्टी से जुड़े लोगों की गिंती ज्यादा है अवाज पंजाब के आलान के बाद लुझाना से विधैक सिमरंजीत सिंग बैंस काफी सरगर्म नजर आ रहे हैं और बेहर तहदिली से अवाज पंजाब मोर्चे के लिए समर्थन जुटाने में लगे हैं और साथ ही उनका दावा है कि अवाजे पंजाब के एलान के बाद बड़े गिंती में लोगों ने उनसे जुणने की पेशकर्ष की है सिमर जीज बैंस का दावा है कि विरोधी पार्टियां खास कर आम आजमी पार्टिय से जोड़े लोगों ने अवाजे पंजाब का हिसा बने में रुची दिखाई है बगवन तमान दोरा मीडिया से बस सलूगी किये जाने की भी उन्होंने निंदा की सिमर जीज बैंस ने कहा कि लोगतंत्र के 34 स्थम के साथ ऐसा बरताओ कर ना दुरबागे पूर्ण है फिलहाल 8 स्थम्वर को आवाजे पंजाब के बोल सपस्ट शुनाई देंगे तब तक इस फ्रंट की अवाज कौन बना है और किसने इसकी अवाज बनना है इस पर सस्पेंस बरकरार है बिर्य रिपोर्ट सी मीडिया सीडी स्कैनल में फसे दिली सरकार के पूर मंत्री संदीब कुमार की रोहिनी कोट में पेशी हुई जहां से कोट ने संदीब को एक दिन की पुलिस रिमान पर पेजा है सुत्रों के मताबिक संदीब कुमार से कल सुल्तान पुरी थाने में पूश्टाच हुई संदीब कुमार से पुलिस ने कई सवालों के जवाब मांगे क्या पिक्चर और वीडियो में जो महिला हैं दिख रही हैं क्या आप उन लोगों को जानते हैं महिला ने जो आरोप लगाये हैं उनमें कितनी सच्चाई है क्या ये वीडियो आपने खुद बनाया अगर हां तो इसे बनाने का मकसद क्या था क्या ये मुबाइल फुटेज है या फिर स्टिंग का कैमरा इस्तेमाल किया गया है महिला का कहना है कि आपने उसे राशन कार्ट बनवानी के लिए बिलाये था ये कितना सच है संदीब कुमार के खिलाफ धारा 376 यानी रेप का मामला दर्च किया गया है जिसमें 10 साल तक की सजा और जुर्माना हो सकता है संदीब कुमार पर धारा 388 यानी नशीला पदार्थ खिलाने का भी मामला दर्च किया गया है 10 साल तक की सजा का प्रावधान है सरसट ए IT Act की धारा के तहद भी मामला दर्च हुआ है जिसमें अशलील वीडियो बनाकर इंटरनेट पर वाइरल करने का आरोप है Prevention of Corruption Act के सेक्षन साथ के तहद भी आरोप है जिसमें 6 महिने से 5 साल तक की सजा हो सकती है और जुर्माना लग सकता है दिल्ली के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के दफ्तर ने देज साल में चाय नाश्ते पर 58 लाख रुपे खर्च किये यह आंकड़ा फर्वरी 2015 से जुलाई 2016 के बीच का है इस रिपोर्ट पर एक नज़द आ लिए दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केश्रिवाल और उप मुख्यमंत्री मनेश्य सोदिया के दफ्तर ने फर्वरी 2015 से जुलाई 2016 के बीच 58 लाख रुपे चाय, नाश्ते और खाने पीने की दूसरी चीजों पर खर्च किये हैं इसका खुलासा एक आर्टियाई के जवाब में हुआ है मुख्यमंत्री केश्रिवाल के दफ्तर ने चाय नाश्ते पर करीब 47 लाख रुपे खर्च किये हैं केश्रिवाल के सचिवाले स्थित दफ्तर ने करीब 22 लाख जब की कैम्प दफ्तर ने 25 लाख खर्च किये उब मुख्यमंत्री मनिश सिसोदिया के दफ्तर ने चाय नाश्टे पर करीब 11 लाग रुपे खर्च किये हैं सिसोदिया के सचीवाले स्थित दफ्तर ने 5 लाग 62 लाग जब की कैम्प दफ्तर ने 5 लाग 66 लाग खर्च किये हैं दिल्ली के पांच मांतरियों के दफ्तर में चाय नास्ते का खर्च भी जोड़ दिया जाए तो जे एक क्रोड से उपर बैठेगा बिरो रिपोर्ट के साथ जीवन रामगड जी मीडिया